दियर इस्टुडेंट्स आज के इस वीडियो में हमें दूसरी पार्ट का अंतिम पॉइंट मादा युगमकोद भीद अत्वा बुरुनकोस के बारे में समझेंगे इसके लिए हम पहले अपने जो पार्ट है उस पार्ट को एक बार तोड़ा सा देखते हैं पार्ट का नाम है नर एओ मादा युगमकोद भीद थन्रतना इम विकास तो पिछले वीडियो में हमें नर के बारे में पढ़ चुके हैं और मादा युगमकोद भीद के लिए भी अपने दो वीडियो अलक्ष डाल रखे हैं तो यहां पर हम जो मादा युगमकोद भीद है उसमें बुरुनकोस की सनचना के बारे में जानकारी पराप्त करेंगे तो मादा युगमकोद भीद जो है यह में पॉइंट अपना पार्ट का जो दूसरा पार्ट है वो है उसके तीन इसमें पॉइंट दे रखे हैं एक तो अंडप या अथवा गुरु बिजानू परण है ठीक है इसके बारे में अपने पढ़ा था कि अंडप या गुरु बिजानू परण बोल दीजिए या फिर चाहे इसको इस तरी के सर बोल दीजिए की बात है दूसरा इसमें अपने पढ़ा था इसी के अंदर था बिजांड की संरचना जो कि यहां अपने इस परकार शाप को दिखा दे रही है तेसरा इसी में था बिजांड के परकार ठीक है जो कि अपने पिछले वीडियों पढ़ा था और दूसरा दो पॉइंट है वो अपने पड़ा था गुरु बिजानु जनन ठीक है इसका अलग्षी वीडियो है और तीसरा दो पॉइंट एंतिम पॉइंट है वो है मादावी मुकोद भीदतवा बुरुनकोष अब देखिए अपन थोड़ा सा इसको यह इसमें यह दो तीन पॉइंट है इनको अपन अपने नोट्स के अकोडिंग देखें तो अपन नोट्स की बात के लिए तो तलिए नोट्स में चलते हैं अपन यह रहा मादावी मुकोद भीद की सनुसना है विकास इसमें अपन ने अंडप इस तरीके सरिया गुरु बिजानु परण के अपने में बढ़ा यह आपको दिखाए दे रहा है डाग्राम में यह अंडप यानकी तीन बाग है वर्तिकागर वर्तिकार अंड़ाशे यह सनुसना को दिख रही है यह वाली इसको बढ़ा करके अपने यहां दिखा दिया इसके अंदर यह बिजान्ड होता है ठीक है यह पूरा परकार पनेटाता है बिजान्ड या गुरू बिजानु धाने की सनुसना बिजान्ड बोल दीजिए या गुरू बिजानु धानी बोल दीजिए उसकी सनुसना देखो इस परकार से अपने पूरा समझा था इसको ठीक है यह बिजान्ड की सनुसना है और इसके अंदर यहां था किस परकार से गुरू बिजानों बनता है तो उसकी तो प्रोसेस थी एक बाद थोड़ा सा आपन देख लेते हैं सोर्ट में कि तो बिजान काई के अंदर एक परपसु कोशिका या आर्ची स्पुरिल इनिशियल सेल होती है वो विवाजन करके दो कोशिका बनाती है एक तो मातर कोशिका लगातार दो बार अर्चुत्री वजन करेगी अर्चुत्री पर्थम और अर्चुत्री दित्य ठीक है और चार गुरू बिजानों बनाती है एक दो तीन और च्यार उसमें से ये जो निभाग की ओर वाला गुरू बिजानों है ये किर्यात्मक सक्रिय होता है उपर वाले तीन जो है जो बिजान द्वार की हो रहे है वो निस्करी होते हैं इतना सब कुछ अपने पहले पढ़ लिया था अब आज का दो पोइंट है वो है मादा यूमकोद वीद या बुरुनकोस इसमें दो पोइंट है मादा यूमकोद वीद का परिवर्दन केशे होता है यानि कि मादा यूमकोद वीद या बुरुनकोस केशे बनता है और दूसरे में पढ़ेंगे अपने बुरुनकोस की सनसना केशी होती है चीक है तो अपने अपनी पाठे पुस्तक है उसी की अपने लाइन टो लाइन जो है उसको पढ़ेंगे अपने नोट्स के अरकोंड केशे बनता है तो पिछले वीडियो तक अपने यहां एक बार दुबारा लेकर चलूँगा आपको मैं यह जो गुरु बिजानु मातर कोशी का है सोरी ये रहा ये है गुरु बिजानु मात्रकोशी का और ये अर्ष उत्री बादन करके गुरु बिजानु बनाती है ये गुरु बिजानु रहा ये गुरु बिजानु जो है ये ही आगे भुरन कोश बनाएगा देखते हैं कैसे देखे का डाइगराम के अंदर यहाँ पर यह बिजान्ड की सनस्था है पूरी है ठीक है ना यहाँ पर यह बिजान्ड वरंत है ठीक है यहाँ पर यह नाभी का जिसको कहते हैं इदर यह निभाग है इसका यह सारी बाते हैं इसमें और यहाँ पर यह जो तीन जो कोश्ची काएं हैं तेन गुरो बुजानों जो हैं ये दिख रहे हैं आपको ये निस्करिय होते हैं और ये जो निभा के तरप ये इधर है इस साइड में ये गुरु बुजानों सकरिय होता है जो देखे हैं और इसमें एक क्यांदरक है तो की एगूनित है क्योंकि यह सुत्री वाजन करेगा पर था इसमें इस एक से दो क्यांदरक बन गई ठीक है? दो ऐगुनित के अंदरक बन गई एक छोटी बीच में यह बन रही है रिक्तिका ठीक है? यह रिक्तिका दिरे दिरे बड़ी हो रही है तैको यह इसमें बड़ी हो गई और परतर्म समसथोरी वाजन से फिर दोसरा समसथोरी वाजन होगा उसे इस के अंदरक से दो बन जाएंगे और यह रिक्तिका काकार दिरे दिरे बढ़ रहा है फिर तेसरा समसुदर यही वाजन होगा तो यहाँ पर उपर दो-दो कोशिका हैं दिखा रहे थी आपको यह एक कोशिका है निकी इज़र दो से चार बन जाएंगी और इदर भी दो से निचे वाले चार बन जाएंगी और यह रिक्तिका काकार बड़ा हो गया ठीक है? अब यह चार और चार कुल आठ कोशिकाएं है अब यह आठो कोशिकाएं जो है इन में से देखें चार जो है चार में से एक बीच में आ जाएगी नीचे वाली जो चार है ूर। दो चार है इन में से भी एक बिच में आजाएगी यह यहाँ पर देखो दोनों कोशिकाय है बीच में आगई इदर बची तीन थीन इदर बच गई और तीन इदर बच गई अब देखे जो खास बात है समझने वाली वो है बिजान दवार की और इदर बिजान दवार है इदर जो ये तीन कोशिकाए हैं इन्हें कहते हैं अंड समुचे ठीक है अंड समुचे कहेंगे इनमें ये दो जो साइड में जो कोशिकाए हैं ये तो कालते हैं तो चो कोशी काइं यह कै लाती हैं और किया तरफ यह ये राना निवाग oKO को एंद कोशिका d Знаगे URL वह तर उन यहें वाले यहां लॉफ हैं यह ayaw kषियो kोशी काइं इनई को गद्षा काते हैं रहां O देखेगा इस डियाग्राम के अंदर आप देखेगा इसमें चार के अंदर तो इधर हैं और चार के अंदर के अंदर हैं दोनों विपरी धुरों में चले गए एक चार इधर और चार इधर अब यह तो विपरी धुरों की तरफ जो के अंदर के चले आते हैं यह धुरों से व यहां पर यहां से इधर आए हैं चीक है बीच में सेंटर में आए हैं सेंटर को बोलते हैं केंदरक यह केंदरक जो बने केंदर केंदर में आगे दोनों केंदरक और इन्हें धुर्वय केंदरक कहते हैं क्योंकि धुर्वय केंदरक कहते हैं धुर्वय केंदरक कहा होते हैं कें किलियर अब देखिए अपने जो पाठे पूस्तक है उसमें लाइन टो लाइन पढ़ेंगे और अपने किताब के अंदर भी इसका डाइराम दिया हुआ है उसको भी समझने का प्रियास करेंगे तो चले चलते हैं अपने पाठे पूस्तक में यह लीजिए यह अपनी हेडिंग है मैं हेडिंग क्या है मादा युगमकोद भीद अथवाब भुरनकोस इसमें लिखा है सक्रिये एगुनित गुरु विजानो मादा युगमकोद भीद की पर्थम कोशिका होती है देखिए यानि कि यहाँ पर यह इसकी बात कर रहा है निच यहाँ यह दो परफुसु कोशिका थी इसने गुरु विजानो मातर कोशिका बनाई और इसने दो बार अर्शुतरी वादन किया इसने चार कोशिका बनाई तेन इसकरिये हो गई एक सक्रिये है यह जो कारे सिल गुरु विजानो है यह एगुनित है ठीक है और यह है आगे बार बार समसुत्री बादन करके इसका केंदरक दो से ये दो थे इसमें केंदरक देखो एक और दो दो से चार बन गई ठीक है चार से आठ बन गई आठ में से एक एक बीच में इदर आ गई दोनों गई ठीक है बीच में दो केंदरक आ गई यहाँ पर तिन तिन इदर बच यहां पर यहां पर यह बात कर रहा है कि यह जो कारे सिल्ग गुरु बिजाणू है यह एगुनित है और यह क्या करेगा यहां पर समसुत्री बादन करके मादा युमकोद भिद की यह पहली कोशिका है यहां पर कारे सिल्ग गुरु बिजाणू है यह क्या करेगा इस परकार से बार बार समसुत्री बादन करके तीन बार बादन करके और यह बुरु बनाता है तो कहने कारे सिल्ग गुरु बिजाणू है जो कि एगुनित है यही क्या है इसकी पर्थम कोशिका किसकी मादा युमकोद भिद की या इसको बोल दीजिए बुरुनकोद की पर्थम कोशिका कहलाती है क्लियर तो क्या लिखा है सक्क्रिय एगुनित गुरू बिजानू जो गुरू बिजानू है जो कि सक्क्रिय वाला है ये मादा विद्ध की पर्थम कोशिका होती है इसे बुरुनकोस मातर कोशिका भी कहते हैं ठीक है ने इसको क्या कहते हैं या तो बोल दिजिए इसको सक्करिये या किरिया शिल गुरु बिजानू या बुरुनकोस मात्र कोशिका क्योंकि यह हागे बुरुनकोस बनाने जा रहा है। भीजन का और बरें तो गिल्ते if भी विजशी ब्लब रीटिए निर्बान करती सभु में हो जिसक से तल्द करने करें यहां वाएं कि विजाणों केेंद्रख सत्व में तेन बार मुंग्त केंद्रीर सुक रिवाजन होता हूं इसके Luck कोशीची का वी वाजन नहीं हो रही है इसके पर केंदरक वी बन गई लिए निशे बन गई यह आज़े हैं अगे लिखा आई परठम वी वाजन दवारा में दोनो केंदरक विपे दिखा करणला विपरित धुर्मों यानिकि एक निभाग की और दुसरा विजान दुवार पर पहुँँजाते हैं विप्रिध दुर्ण का मुदलब क्या है? एक निभाग की और देखेगा यहाँ पर यह बीच में रिक्तिका बन गी ना इस रिक्तिका बनेकर यह तो दुदर तला दाएगा केंदरक और यह दुदर चला दाएगा ठीक है ना यह निभाग की और है यह दोनों केंदरक और यह विजान दुवार की ओर है यह दोनों केंदरक Hear art इसकी बात कर रहा है आँगे लिखा है जहां परतेक केंदरक पुनल दो बार विवाजित होकर परते एक धुरुव पर चार-चार के अंदरक बना लेगा यानि कि कुल आठ के अंदरक बन दाते हैं कितने बन गए आठ बन गए अपनी पठे पुस्तक में भी देख सकते हो आप यह रहे और चार इदर चार इदर आठ बन गए तो लिए देखते हैं आगे क चार के अंदरकों में से एक एक केंदरक कोशिका के मद्दे में आकर धुरुव एक केंदरक बनाते हैं देखेगा अभी बताया था आपन ने कि यहां पर इस परकार से यह यह चार और यह चार इनमें से एक एक बीच में आजाएगा इसमें से एक आजाएगा इसमें से आज यह दोनों ही जुड़ करके आगे क्या कर लेंगे दित्ते केंदर्क बनाएंगे दित्ते केंदर्क जो की द्विगुनित होगा क्योंकि एन और एन दो केंदर्क के मिलने से क्या बन गया टू एन बन गया ठीक है ना एक एन और दूसरा एन तो ऐगुनित के अंदरकों के मिलने से तुएन यानिकी दूगुनित बन जाता है और इसे अपन दित्य के अंदरक कहते हैं इसे सनलीन के अंदरक भी कहते हैं इक नाम वो ने इसका सनलीन के अंदरक भी इसको कहा दाता है बिजानदवार के शिरे पर इस्तित तेन के अंदरक देखो इधर बिजान द्वार इधर वाले इसकी बात कर रहा है और इधर तीन निभाग क्यों रहे हैं। ठीक है तेन के अंदरक end समूचे अत्वा end उपकरन कहलाते हैं। अपने नोट्स में देखे हैं अपने इनको। ये रहे ये बिजान द्वार है निदरी ये रा बिजान द्वार इसकी और तीन के बात कर रहा है। ठीक है इसको end समूचे या end उपकरन कहते हैं। आगे लिखा हैं। इस समय भीति का निर्माण भीति निर्माण द्वारा ये कोशिकां में परिवर्टित हो जाते हैं। अब देखिए पहले तो यह केंद्रक याने की सवतंतर वस्ता में थे ठीक है अब इन प्रते केंद्रक चारों और कोशिका की भिति बन जाती है यह कोशिका है यह कोशिका है यह कोशिका यह दोनों साय कोशिका है तो इनके चारतर भिति बननी शुरू जाती है पहले तो यह क् के अंदर खेंचारों और इन तीन जो हैं तीन के तरह तरह भीति बन गई है आपको भीति निजर आ रही है देखो ये रही भीति ठीक है इसके विदर भीति इदर भीति ये भीतिया बन जाती है और भीति बनने से एक कोशिका कहलाएंगी ठीक है भीति निर्मान द्वारा कोश कोशिका देखो बीच वाली यह जो एंड कोशिका है और दो साहे कोशिका होती हैं दोनों यह जो है ना यह साहे कोशिका हैं किलियर इसी प्रकार निभागी शीरे पर यह जो निभाग को दिदर इसकी बात कर रहा है इसकी तेन के अंदर एक संक्तित होकर तेन कोशिकाओं का न परकार कहते हैं बहुत इंपूर्टेंट लाइन है इसको क्या कुंसा परकार धिया कहा पॉली गुनम टाइब एक ब्रोटेंट लाइन रिखे इस परकार परीवर्दित पॉली गुलम परकार का पुछा गया कि यह कंग कों 하루 ध्य में तता आठ के अंदर की होता है देखे बहुत important line है ये कि उसन कई बार exam में पूछा गया कि पोलिगोनम परकार का जो बुरुनकोस है उसमें कोशिका हैं और के अंदर को की संख्या कितनी होती है तो साथ तो कोशिका हैं और आठ के अंदर के हैं तो आपको कैसे तो ले देखते हैं अपने पाठे पूस्तक में देखे हैं पहले ये तेन कोशिका तो आपको दिख रही है और तेन कोशिका हैं इदर बन गई कोशिका का मतलब क्या हुआ तारतर बिती बन गई पहले केंदरक फिरी थे, ठीक है ना, केंदरक कितने हैं, केंदरक आठ हैं, और दो केंदरक इसमें, और दो केंदरक इसमें, और दो केंदरक इसमें और इसमें दो केंदरक होते हैं, ठीक है ना, इसमें दो केंदरक होते हैं, कोशिका एक ही है, एक कोशिका में दो केंदरक हो तो यहाँ पर कहने का मतलब यह है के तेन और तेन च्छाय और एक साथ कोशिका और आठ के अंदर खुते हैं किसमे पोलिगोनम परकार के बुरुनकोस में ठीक है इसको अपने नोट्स में देखें चलिए नोट्स के लिए अपने बुरुनकोस के अलिगी सनसना बना रखें बड़े आकार की यह राःबुरुनकोस की सनसना ठीक है इसमें तो तीन दो दुरुवे क्यों रहे यह तो क्या है परती व्यासान इसको बोल सकते हैं अंटी पोडल या परती धुरुवे या परती मुखी इसी के नाम है या इसको मादाः गुमग भी कहते हैं, और दो धुर्विया केंदर्क होते हैं बीच में, यह हैं, यह भी एक कोशिका बनाएंगे, ठीक, तो यह कोशिका तो कितनी होगी, यानि कि एक दो तीन कोशिका और चार, पांच और च्छे कोशिका, ठीका, दो सायक वाली, और एक अं इनमें इनर्विक यह रहा चैनर्ख दिख आर आपको यह रहा चैनर्ख थै और एक साथ और एक आठ बीस में जो धुरिवए कैनर्ख उसमें दो कैनर्ख होते हैं तो कैनर्ख के नियुक्ते आठ इसे एक पॉलीगोनम परकार का बुरून-कोस कहते हैं और यही लाइन यहाँ जो important है जो जोर देखर किसको कहा गया है बोर्ड परिक्षा में कई बार पूची गई है साथ कोशिक एर आठ के अंदर के होता है लेकिन बाद में क्या होगा यह जो दित्यक के अंदर एक जो है दित्यक नाविक जो बाद में कोशिका बन जाता है दिगुनित यानि कि यह तो के सा हो जाएगा टू अन हो जाएगा दो के अंदर के मिल गए ना एन और एन तो दिगुनित हो जाएगा जबकि सेस जो त्षै कोशिका है वो एगुनित होती है कैसे देखिए आपन देखते हैं ये दोनों के अंदर तो जाएंगे द्विगुनित टू एंट, ठीक है, ये कोशिका तो केशी होगी, अब द्विगुनित होगी, बाकी जो छे कोशिका बच गई, तीन वाली ये और तीन ये, ये तीनों आगणित रहेंगे इन में गुण सुद्रों के संग क्या आदी आदी ठीक है, एन, एन का मलब क्या है, एगुनित, एगुनित, जो अंड कोशिका या मादा युगुमक है, ये भी एगुनित होती है, और इस अंड कोशिका या मादा युगुमक से क्या मिलेगा, नर युगुमक जो आएगा, वो इससे मिलेगा, इसका सल्यन होगा, अंड कोशि कांग के अंदर यह दिख़आ आपको अजिकर ये प्राकण जो है प्राकण यहांपी गिरते हैं प्राद नर्युक्त होते हैं इसे द्सेमिलएगा तो दित एक अधरक मिलने से यह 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 उत बनाएगा बुरुनपोस फिक इन दोकि त्रीघौ्णित होगा क्योंकि तिन एन हो गए न एक अधर युग्मक भी आ गया और दो दित एक अधरक के अधर था दुर्वुनित और ये जो अंड कोशी का यानि के मादा युगमकोज बनाता है जायगोट बनाता है जायगोट से फिर बुरुन का विकास होता है ये सारी परकेरियाई जो हैपन आगे वाले पार्टों के अंदर पढ़ेंगे तो इस परकार शे हमने यहाँ पर इस वीडियो में जो मादा को उनको समझेंगे और उसके आगे वाले वीडियो में इसके दो परसन होता रहें उनके बारे में समझेंगे धन्यवाद